मसाल्यां दी सही तरीके नल वर्तों जे असी अपने पोजन विच कर दे रहे ता ना कदी अगनी मंध होएगी ना मेटाबॉलिजम खराब होएगा ते ना ही रोगां दी शुर्वात होएगी आओ तिन तरां दे खास मसाले त्यार करिए जिना दी वर्तों असी रोजाना कर सकत सच शरेकाल जी मैं हां डॉक्टर गगन प्रीत को और ते तुसी वेख रहे हो पंजाबी आयर्वेदिक रसोई आयर्वेद अनुसार रोगां दी शुर्वात ओदों हों दी है जदो साधी अगनी मंध होनी शुरू हो जान दी है ते अगनी मंध नू ठीक करण वास्ते मसाल सद्या तो ही आयर्वेदिक रसोई तरह किती जा रही है आओ तिन तरह दे खास मसाले तियार करिए जिना दी वर्तों असी रोजाना अपने पोजन विच कर सकते हां इना नू कार्विच त्यार करना बहुत ही असान है ते कार्विच त्यार किते होई मसाले ही साड़ी लई दवाईदा काम करनगे असी भोल ले रहे हैं, ताकि सारे मसालिया नूँ धाया कर लेए सब्तो पहला मैं 4 चमचे इथे मुटा तनिया incarnation है 80 चमचे नू नाप लेना है मैं इस चमचे नाल जड़ी की छोटी कढ्ची है, सर्विंग स्पून है एस दे नाल 4 चम्चे मिन के तनिया ले ले लेया है। हों मैं जिड़ जीरा ले रही हां। ए वी एस सपून दे नाल मिन के 4 चम्मच असी जीरा ले लाँगे। मसालिया दी मात्रा ओसे तरीके लई गई है। कोई किनना गरम है ते किनना ठंडा है। इस कारके तुसी भी एसे हिसाब नाल लेना, जेडे सौफ हन ए असी ले हन दो चम्मच पारके, एसे चम्मच नाल दो चम्मच पारके सौफ दी ले ले हन, एस नो अगली चीज जेडे असी लवांगे ओ है लॉंग, लॉंग असी एक चम्चा पारके लेना है, लॉंग जेडे ह इना दी तासीर गरम नहीं हुंदी आईरवेद अनुसार ते ए तिजाब दे उपपर बहुत ही ज्यादा वधिया कम कर दे हन। इना दी तासीर गरम नहीं हुंदी आईरवेद अनुसार गरम नहीं हुंदी आईरवेद अनुसार वधिया कम कर दे हन। नहीं करूंगी। इस दी तासीर वी ना बहुती गरम ना बहुती ठंडी हुंदी है इस नो असी सारा साल खा सक दे हा। जिया सी सुंड दी गल करिये ता सुंड जेडी है एस दा विपाक मदूर हुंदा है ए अदरक नालों काट गरम हुंदी है पर दवाईया दे तौरते एस दी वर्तों ज्यादा लाब दायक है। जित्थे वी वेट ज्यादा है आम शरीर दे अंदर है टॉक्सिंस बहुत ज्यादा जमा हैं जोडां विच सोज है दर्द है या फिर महावारी खुलके नहीं आंदी शरीर विच कोई गिल्टियां हैं पीसी ओडी थाइरट दी प्रॉब्लम है किसे वी तरह दी समस्या जिस बजार वाला जड़ा मसाला है उस आनू इस तरहां दा कोई फाइदा नहीं दे सकदा क्योंकि बहुता करके ओ खुश्बू रंगत ते बहुत ज्यादा बरीक पीस्या होन करके काट ही पौशक तत्ता वाला हुन्दा है इस करके जदों सी इसनू कारविच त्यार करांगे त नाकि ग्राइंडर नू कोई नुकसान ना पौँचे ता हलका जा कुटके इस दे छोटे टुकडे कार लवांगे ते ओस तो बाद इस मसाले नू असी ग्राइंडर विच पीसना है मसाले नू पीसन लगगे कुछ गल्ला दा त्यान रखना जरूरी है मसाला सुक्का होवे जे तो हनू लगदा है कि उसी थोड़ा बहुत मॉइस्चर है ता तुसी एस नू एक या दो मिंट दे लई बहुत ही मठी गैस दे सेख सकते हो दूसरा एत्यान रखना है कि जदो असी मसाला पीसना है ता एनू बहुत ही ज़्यादा ब्रीक ना कार दे हो क्योंकि नई जे है कि जदो असी कारविच मसाला पीसना है ता बहुता ज्यादा ना पीसके रखो कि एक दो महीन्यादा या छे महीन्यादा सी कठा पीस लिया 15 दिन दा मसाला पीसो जे तुसी एस नू दवाई दी तरह गुनकारी बनावना चौन दे हो क्योंकि मसाला कोई सबजी जदो असी जेडा पोजन ले रहे हैं ए पूरा दा पूरा सई तरीके नल पाच गया चंगी रस ता तू दी उत्पत्ती होई सारे न्यूट्रियंट्स एब्जॉर्ब हो गए ते जेडा अनपचिया पाग है या जेडा मल बनना है ओवी पक्व मल बनना चाहिदा है मल वी श चुद्ध होना चाहिदा है मसाला एक अम करदा है अगनी नूँ बैलेंस करदा है शरीर विच ता एस्तरा दी चीज बहुत ही वधिया होनी चाहिदी है ए जिनना ज्यादा वधिया होएगा ओना ज्यादा असी बिमारियां तो बचे रमांगे किसे वी वधिया क्वालिटी ते एरटाइड डब्बे विच तुसी इसनू बांध करके रख सकदे हो ते अपने तिन्नों समय दे पोजन विच अद्दा अद्दा चम्मच असी इस दी वर्तों कर सकदे हाँ जे तुसी इसनू आयरवेदिक हरबल टी दी तरह वर्तना चाहो ता इस विच लाल मिर्सी दी वर्तों ना करो उसनू छट दे हो ते बाकी चीजां सी पा सकदे हाँ एस तरह बिल्कुल छोटे चम्चे दा एननक हिसा यानि के दो चुटकियां दे लगपग असी इसनू पानी विच बॉइल करके थोड़ा इस विच निम्बू पाके ले सकदे हाँ जे किसे नू पुख नहीं लग दी या पोजन तो बाद बहुत बदहजमी रेंदी है ता ए बहुत ही वधिया कम करेगा एस तो इलावा वेट लॉस हाई केलेस्ट्रो पीसी ओडी थायरेट दिरोगिय लई वी बहुत ज्यादा वधिया है दूसरी चीज ये हुंदी है जेडे बहुत पतले हन उनना दा वी हाजमा ठीक करना पैंदा है ताही उनना नो खुराक लग दी है ते उनना दा वेट गेन होएगा उस्तरा वी जे असी मसाले दी वर्तों कर दे हां ता ए फाइदे मंद ह आओ हुन अगला मसाला प्यार कर दे हां एस मसाले नो तुसी चाट दे विच लस्सी, रायता, जूस एस तरह किसे वी चीज विच असी वर्त सक दे हां एस ते लई असी बराबर मात्रा विच एक चमचा जीरा एक चमचा मोटा तनिया ते एक चमचा ही मोटा सौफ लेना है पाव के जे असी ज्यादा बनाणा होवे तावी ए तिन्नों चीजां असी बराबर मात्रा विच लमांगे। एथे मैं सातथ कालिया मिर्चा पा रही हां तुसी स्वाद अनुसार कालिया मिर्चा दी मात्रा वदा या कटा सकदे हो। एस विच वी असी एक छोटा टुकडा 2-3 ग्राम दा सुंड़ दा पा दियांगे। जे तुसी पावडर ले रहे हो ता अद्दक चमचा सुंड़ दा पावडर असी एस विच पा सकदे हां। एस मसाले दी वर्तो दे नाल जे तो हानु कोई वी फ्रूट खान नाल थंड़का या ब्लोटिंग गैस हुंदी है जूस पीन नाल या दई लसी खान नाल तुसी ओना सारियां चीज़ां तो बच सकदे हो। तकलीफ या पेट दे रोग रेंदे हन उनाले वी बहुत लाब दायक है। ते एक मोटी इलाइची लई है। एना दे असी बीज ले लवांगे छिलका असी कड़ देना है। एना बीजा नू वी एस दे अंदर लाके एस नू पीस के ए पाउडर वी असी दसक देना लई बढाके रख सकदे हा। बच्यां दे दुद विच उबाल देओ या फिर असी जिना नू डायबटीस दे दिक्कत नहीं है ओ वड़े वी ले सकदे हन। जिना नू बर्निंग सेंसेशन हुन दी है या दुद सही तरीके नल नहीं पचदा तिजाब बंदा है या फिर बहुत ज्यादा ब्लीडिंग ह हुन दी है उना सारे रोगां दे विच वी ए बहुत चंगा काम करदा है बेशक ए मसाला ठंडा है पर फेर वी जिना नू साधी दिक्कत है कफ दे रोग हन तावी काम करेगा क्योंकि मिश्री कफ शामक भी हुन दी है ए तिन्ना दोशा नू बैलेंस करण वाला है एस दी वर तो सानू बहुत सारियां बिमारियां तो बचा सकती है तुसी इस तरह अपनी मील प्लैनिंग कर सकते हो अपनी किचन दे विच कुछ त्यारियां करके रख सकते हो जिस नाल असी बहुत सारे चकर हस्पतालनाच लगान तो बच सकते है ते अपना समा बचा के अपने आपनो केवल शरीरिक तौरते ही नहीं सगों मानसिक तौरते भी स्वस्त कर सकते हां क्योंकि जे शरीर ठीक है तम मानते रूता अपने आप ही खुश रहन दे हन एस ही आज दा वीडियो उमीद कर दी हां कि तोहानू बहुत पसांद आया होएगा मैं फिर मिलांगी किसे होड नवी जानकारी देनाल ता तक ले सच्छ रेकाल